और NDA को गले लगा दिया, करनाटग और तेलंगना में दोनों जगा दिया, साथ यो तमिल नाडू, मैं तमिल नाडू की टीम को भी बढ़ाई देना चाहूँगा, और वहां हमारा NDA समूब बहुत बड़ा भी है, और कईयों को पता था, हम एक साथ ये छीट नहीं लडा पाएंगे, लेकिन इस लडाई में हम साप रहेंगे, और मैंने बहुत से NDA के साथ ही तमिल नाडू मैं ऐसे हैं, कि जिनका कोई उमिदवार नहीं था, लेकिन इस जिस तेजी से NDA का वोटशेर बढ़ा है, वो साप साप संदेज दे रहा है, कल मैं क्याल लिखा हुआ है। शायद हंदुस्तान के राजनीतिक जीवन में है, इतना जुल में एक विचार धारा को लेकर के जीने वालोगों पर हुआ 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 है। पीडियां खपा दी, पीडियां खपा दी। और आज पहली बार सौंसद में केरल से हमारा प्रतिनीति बन क्या है। साथियों, अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है और भारी समर्थन से बनती है। सिक्किम में भी हमारे अंडिया की सरकार करीब परी क्लीन स्विप के साथ। अरुनाचल क्लीन स्विप। आंद्र मैं अब बाबु को पूछ रहा था। बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस गुत्री है। और जो यहां दिखता है नहीं पवन। यह पवन नहीं आंदी है। आंद्र ने इतना बड़ा हमारे प्रति जन्मत दिया है। हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की जीजी विशा है। उसका प्रतिमी है। और महाप्रभु जगनाच। और मैंने अनुभव किया हमेशा। मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर का नेक रूप होते हैं। लेकिन जब मैं भगवान महाप्रभु जगनाच जी को याद करता हूँ, तो मैं हमेशा मानता हूँ, यह गरीबों के देवता है। और वहाँ जो क्रांती रूप पननाम आया है। मैं इसे एक रिवोलुशन देख रहा हूँ। और मैं इसके साथ कह सकता हूँ, कि विख्सित भारत का हमारा जो सपना है। आने वाले 25 वर्ष, पहले मैंने 10 साल कहा था। यह मैं 25 साल कह रहा हूँ। आने वाले 25 सांग महाप्रभु जगनाज जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा। साथियों, हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे। मैं तो अपने काम में कुछ व्यस्त था। बाद में फॉनफे नहराज चरू हो गए। तो मैंने किसी को पूछा यार यह तो ठीक है आखड़े माखड़े तो, मुझे यह बताओ कि EVM जिंदा है कि मर गया। क्योंकि यह लोग ताइक करके बैठे थे, कि भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए। और लगातार EVM को गालिज देना। और मुझे तो लगता था कि साइद इस बार वो EVM की अर्थी निक्काश जुलूस निकालेंगे। लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया। यह ताकत है भारत के लोगों के, यह ताकत है भारत के निस्पता की, यह भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायों की, और मैं मानता हूँ कि यह, आशा करता हूँ कि, पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई जेगा, लेकिन जब 29 में हम तो फिर से जाइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआत करीए लेकिन के सुद्रे के सब्बाव नहीं बहुत काउब है अब देखिए चुनाव के समय मैंने पहली बार देगा है शायद हर तीसरे दिन इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावट आये इसके लिए सुप्रिम कोड के दरवाजे खट खट आये गए पार्टी पार्टी के अप्रिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास ऐसे लोग सुप्रिम कोड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहें और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यहने कितनी निराशा लेकर के यह लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़नाम कर लें यह शडियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब इवी इनका विरोग करते हैं तो मैं सिर्फ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ मैं मानता हूँ यह लोग मन से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है वे टेकनोलोजी को हम महत्व न समत्ते हैं तो टेकनोलोजी स्विकार करने को त्यार है और यह सिर्फ एवी एम में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा हाँ लोग हिंदु करते हैं और यह हमें आधार की पद्धिय से आग плох नहीं आएं आप कैसे मदख कर सकते हैं उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीमी कोट में बार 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 बाहर जाकर के परिशानिय परदाएं यह ने मूलत हर यह प्रगतिर के विरोधी आधुनिकता के विरोधी टेक्नोलोजी के विरोधी इंडी अलाइंस हमने देखा है कि साथियों इस देश के लिए कि यह भी चिंता का विशा है कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयास और कितना एक्स्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर आप डेमोक्रेसी हैं और यह दुनिया में जाकर बसा रहे हैं ने ने हमारे देश में तो डेमोक्रेसी जेसा कुछ ने को वह मोधी बेट गया है और एक चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया कुछ तो गड़बड़की होगी